नमस्कार, मैं हूँ शारदा जायसवाल और आप देख रहे हैं In24news की खास पेशकश ठप पड़ी दुनिया। जी हां, आज कुछ ऐसा हुआ है कि पूरी दुनिया में हड़कंप मचा हुआ है। दुनिया भर के शेयर बाजार से लेकर बैंकों तक में कामकाज ठप हो गया है। वहीं ट्रेन से लेकर प्लेन तक की रफ्तार पर अचानक ब्रेक लग गया है। दरअसल ये सब हुआ है दिग्गज टेक कंपनी माइक्रोसॉफ्ट के सर्वर में आई खराबी के चलते, जिससे दुनिया भर में विंडोज पर काम करने वाले सिस्टम को दिक्कत का सामना करना पड़ा। लंदन स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेडिंग पर एकदम से ब्रेक लग गया। वहीं एविएशन सेक्टर पर इसका बड़ा असर देखने को मिला है। हालाँकि भारत के स्टॉक एक्सचेंज में रुकावट की खबर नहीं आई है, लेकिन यहाँ कई कंपनियों की हवाई सेवाएँ बुरी तरह प्रभावित हुई हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक माइक्रोसॉफ्ट के सर्वर में तकनीकी खराबी की शुरुआत बीते गुरुवार को ही हो चुकी थी और शुक्रवार 19 जुलाई को ये इतनी बढ़ गई कि शेयर बाजार से लेकर बैंकों तक में सारा काम रुक गया। कहा जा रहा है कि क्राउड स्ट्राइक की सेवाएँ बाधित होने के चलते लोगों के कंप्यूटर सिस्टम बंद हो गए या फिर उनकी स्क्रीन पूरी तरह से ब्लू हो गई है। इसका सबसे ज्यादा असर ब्रिटेन में देखने को मिला है, जहां का लंदन स्टॉक एक्सचेंज ठप हो गया और शेयरों की ट्रेडिंग पर ब्रेक लग गया, जिसके चलते निवेशकों की चिंता बढ़ गई है। इसके अलावा दुनिया भर के बैंकों और फाइनेंस कंपनियों में लेन देन से लेकर तमाम तरह की ऑनलाइन सर्विसेज रुक गई और लोगों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ा है। कंप्यूटर, लैपटॉप से लेकर बैंक के सर्वर तक में दिक्कत आने से लोगों का ट्रांजैक्शन रुक गया है, तो वहीं किसी भी तरह की कोई ऑनलाइन सर्विसेज का इस्तेमाल करने में भी परेशानी पेश आ रही है। लंदन में रेल यातायात पर इस टेक्निकल ग्लिच का बड़ा असर देखने को मिला है और इनका संचालन रुकने से लोगों में हड़कंप का माहौल बन गया है। वहीं हवाई यातायात की बात करें तो लंदन ही नहीं बल्कि भारत में भी इन सेवाओं पर असर पड़ा है। तमाम Airlines कंपनियों ने इस समस्या के बारे में अपने ग्राहकों को सोशल मीडिया के जरिए जानकारी दी है। स्पाइस जेट ने एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा है, कहा कि हम फिलहाल तकनीकी चुनौतियों का सामना कर रहे हैं, जिसके चलते टिकट बुकिंग, चेक इन समेत अन्य सर्विसेज में बाधा आई है। अकासा Airlines की ओर से कहा गया है कि इस तकनीकी समस्या के चलते बुकिंग से लेकर चेक इन तक में अस्थायी परेशानी आई है और फिलहाल हम मैनुअल तरीके से इन सेवाओं को संचालित कर रहे हैं। ऐसे में यात्रियों को निर्धारित समय से पहले पहुंचने की हिदायत दी गई है। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की ओर से कहा गया है कि इससे दुनिया भर के यूजर्स को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है और इसे सही करने के प्रयास जारी हैं। जानकारी के मुताबिक इसे लेकर ऑस्ट्रेलिया में आपात बैठक बुलाई गई है। ब्रिटेन में जहां इसका सबसे ज्यादा असर देखने को मिल रहा है, तो वहीं जर्मनी में भी स्टॉक मार्केट से एविएशन सेक्टर तक बुरी तरह प्रभावित हुआ है। दुनिया भर में माइक्रोसॉफ्ट का सर्वर डाउन होने के पीछे क्राउड स्ट्राइक को जिम्मेदार माना जा रहा है। क्राउड स्ट्राइक एक साइबर सिक्योरिटी फर्म है जो कंपनियों को IT environment को सुरक्षित रखने में मदद करती है। आसान शब्दों में कहें तो कोई कंपनी इंटरनेट की मदद से जो भी काम करती है उसे हैकर से सुरक्षित रखने में क्राउड स्ट्राइक उनकी मदद करती है।
इसका प्रमुख काम कंपनियों को हैकर्स, साइबर अटैक, रैंसमवेयर और डेटा लीक से बचाना है। यही वजह है कि इस कंपनी के प्रमुख कस्टमर दुनिया भर के बड़े बैंक, यूनिवर्सिटीज और सरकारी एजेंसियां हैं। हाल ही के दिनों में साइबर वर्ल्ड में काफी बदलाव हुआ है। हैकर्स के बढ़ते हमलों की वजह से कंपनियों की क्राउड स्ट्राइक जैसे फर्म पर निर्भरता बढ़ी है। माइक्रोसॉफ्ट का सर्वर ठप होने की वजह से ऑस्ट्रेलिया में हड़कंप मचा हुआ है। सर्वर ठप होने से सबसे ज्यादा असर ऑस्ट्रेलिया पर पड़ा है। यहाँ विमान सेवाओं से लेकर बैंकिंग, टेलीकॉम, टीवी चैनल तक पर असर पड़ा है। इस बीच ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीज ने कहा, मैं समझता हूं कि ऑस्ट्रेलिया के लोग इस सर्वर की खराबी से चिंतित हैं। इस समस्या को सुलझाने के लिए मेरी सरकार नेशनल साइबर सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर के साथ मिलकर काम कर रही है। वहीं ब्रिटेन के एक प्रमुख न्यूज चैनल स्काई न्यूज का प्रसारण ठप हो गया है। चैनल के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन डेविड रोडस ने कहा कि स्काई न्यूज चैनल का प्रसारण नहीं हो पा रहा है। कुल मिलाकर तकनीकी समस्या के चलते पूरी दुनिया में कामकाज ठप पड़ा हुआ है और लोग परेशान हैं। फिलहाल इस पेशकश में बस इतना ही। बाकी की ताज़ा तरीन खबरों के लिए बने रहिए In24news के साथ और मुझे यानी कि शारदा जायसवाल को दीजिए अब इजाजत। नमस्कार।